अब वाट आइज एकॉमर्स एकॉमर्स क्या होता है कि जनरली हम लोग इंटरनेट को यूज तरहीं कोई कुछ बिजनेश करते हैं तो इसट्रूद इंटरनेट स्कर्ट इकॉर्स वेदर इडिए सब्सक्राइब और सेलिंग गुड़ तो एक वह किसी भी प्रकार का से कर रहे हैं एलांग विद इस गेम्स वीडियोज एबुक्स सर्च डोमेन नेम सर्विस एलर्निंग और एजुकेशन ऑन दे इंटरनेट आसो कम अंडर एकॉमर्स प्रेट में हम लोग के पास इतने सारे ओप्षिन्स हो गया है जिसको हम लोग पर्चिस करते हैं या फिर हम लोग उसमें कुछ ना कुछ शुक्रिप्शन लेते हैं जैसे गेम्स में बहुत सारे करते हैं वैसी अगर वहां कॉइंस से यह पॉइंस से यह तो हम लोगो कुछ करना प्रकार क्या है विडियोज है वीडियो को भी सब्सक्राइब करना पड़ता है जैसे यूडैमी हो गया ठीक है यह सारे क्या है ऑनलाइन यह लेर्निंग प्लैटफॉम है जिसके अंदर बहुत सारे विडियो से विडियो से वह देखते हैं यहां पर पेड वीडियो स्पी होते हैं तो इस प्रकार से हम लोगों पर्चेस करना हुता है अगर हम लोगों हाड हम लोग के बस हाड कौपी नहीं है उस चीज की नहीं है तो हम लोग उसका इभी 9 पैसे ले के सर्ट करने के लिए बहुत सरे सर्च इंजिन सब्सक्राइब उसे उपए करवाती है पिर उसी वाद ढाता है下 to domain name service domain name service भी हम लोग को क्या करना पढ़ता हो परजिस करना बता है कैसे दोएंस करते हैं यही कली रणिडिस से युडएमी हो गया माइजिवी गया टिकल howड सरे यहां प्लैट्फॉर्म एवलेबल है और एडूकेशन और यह लगवग लगवग दोनों इंटरनेट का यूज करके वहां पर हम लोग को लर्निंग प्रोवाइड करते हैं जैसे कि हम लोग यहां पर मीटिंग लेना जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं उसको पर्चेस करते हैं तो यह भी एक लर्निंग का एक प्रोसेस होता है तो इतने सारे ओप्षेंस आ जाते हैं हमारे e-commerce के अंदर ठीक है डैट इस ऑल सच एरियास त्रोव विच फाइनेशियल बेनिफिट्स आ टेकन बाइग गिवन फैसिलेटिटीज फुदे कस्टमर और अल्सों चल्स एरियास इन विच एकनोमिक बेनिफिट कैन बी अप्टेन त्रू एड जाता हूं किसी को पैसे देते हैं तो कुछ नब वहां मिल जाता है कि कैसे मिलता है किसको कुछ लिए समीस कि क्स्थेंगे कमारे कुछ वैसिलिटीज एंगी उसकी अधार पर हम लोगो कुछ तो यहां पर एकनॉमिक बेनिफिट भी बहुत ज्यादा होता है और डायरेक्टली और इन्डारेक्टली दोनों चीजे हम लोग यहां पर कर सकते हैं ठीक है अधिकनॉमिक मतलब होता है कि आप कुछ पे करो आपको भी वह प्लैटफॉम कुछ पे करें जैसे बहुत सारे चिट फंड्स होते हैं तिक यह फिर जैसे कि सब्सक्राइब लोग जो है मनी को इंडारेक्ली और डारेक्ली अंडरी कॉमर्स यहां पर हम लोग एक्सेंज कर सब्सक्राइब तरीका क्या है वेबसाइट तो यहां पर जितने भी हम लोग इस प्रकार के वेबसाइट देखते हैं फिर अयन्डाय सबकॉंच हम यहां पर हम लोग क्या बोलते हैं इक कॉमर्स बोलते हैuran करें टूंच कि एक आप मर्सी साथ क्टैंशन एलेक्टरोणिक कॉमर्स फिक हो यहां में और और यहां बोल सकते एकस्जन की एक्सेंशन की करते हैं बाइंग सेलिंग मार्केटिंग अचीन है यह सारे उप्षन्स मिल गए जहां पर हम लोग कुछ करते हैं कुछ सेल करते हैं कुछ मार्केट करते हैं मार्केट करता मसला एड़ भाइजमेंट करना या फिर कुछ हम लोग सर्विसेज देते हैं हो सकते हैं सब्सद्थों ऑनलाइन सर्विशेज रोया प्रकार्पी सर्विसेज तो सब्सक्रार के वेबसइट सब्सक्राइब यहां पर यहां पर यहीं कॉमर्स बोलते हैं इस सर्वेसेश आज और अलसो परफॉर्म्ड ओवर कंप्यूटर नेट्वर्क्स ठीक है एक कॉमर्स इस अर्रेंजमेंट ऑफ दूइंग बिजनेस त्रूप कंप्यूटर तो हम लोगों को बिजनेस करने की परमिशन देता है कि एक कंप्यूटर के जर्यें हम लोग यहां पर कर सकते हैं तो बिजनेस रिलेटेट फाइल्स कैन बी सेंट फॉन प्लेस तो अनदर तूटर नेटवर्क जो भी बिजनेस रिलेटेट फाइल्स हो चाहिए वो पेमेंट ऑप्शन हो या पिर और हो कुछ भी चीज हो सब ची प्रोड़क को सर्च किये और उसको ऑडर की तो हमारे क्लाइंट मशीन से एक और प्लेस हो रहा है और प्लेस हो रहा मतलब एक रिक्वेस्ट जाएगा मतलब एक बिजनेस रिलेटेटेट फाइल वहां पर क्या होगी एक्सेंज होगी जो चीज़ लोग एसे पेपर पैन में आँ सवाइए लिक्किया और करते थे वही चीज़ में क्या करें आलाइन और करें तो वह एक परकार का प्रोडर्मेंट वहां पर जाता है प्रोक्यरमेंट को प्रोसिस करता है वह अपने स्टॉक करेगा कि धैबलेबल है या नहीं है ठीक है कि कही बार होता है कि वहां पर सब्सक्राइब कर देते हैं तो अचाहिए तो उसकार से और फ्लेश करते समय च्टाइक श्तॉक अगर और प्लेकश हो एक पर इस टाइप के बुझ कुछ-बिजनस रिलेटेड फायस जो होते हैं वह कंप्यूटर नेट्वर्क की तुरह नहां पर सेंड कीए जाते हैं कि एप एप एक्सप्ट करती है अपने प्रोड़क के बारे में पूरा को पूरा डटेल यहां पर हम लोग को बताती है तो है वह वह हम लोग क्या करेंगे सagar और उस सारी जानते हैं सारी DO बार मुझा करते हुट उसके बाद ही हम लोग क्या करते हैं उसको मोच क्या करते हैं भड़ते हैं तो पुए लिवी परणी कोई बीचा साथ में इंटरनेट पे मिल गई है कि इकॉमर्स इस फैसिलिटी तो कंड़क्ट बिजनेस कमर्शियल कम्मुनिकेशन एंड मेनेजमेंट त्रू इलेक्रोनिक मेटड सच एडियाई और आटोमेटड डेटा कलेक्शन इकॉमर्स हम लोग एक वैसी फैसी देता देता है जिसे हम कर सकते हैं कमर्शियल कम्मुनिकेशन और मेनेजमेंट का मतलब यह होता है कि हम लोग इलेक्ट्रोनिक डेटा इंटर्चेंज के थू हम लोग कम्मुनिकेशन करते हैं ठीक है जैसे कि हम लोग मान के चलो कोई भी कंपनी है उसकी दो या तीन ब्रांच है जैसे मान के चलो को कोई भी एक나ने उसकी से जो आ denial में में राइपूर में नीज ना तीन जगे में है तो हम लोगों कोई बीट़ करना करना है फिलाइपूर तर्थंत्य तो हम लोग क्या करेंगे या वाइस के थुए विडियो के थूए ऐसा हम लोग डेटा नहीं भेजेंगे सब चीज का एक फॉर्मेट होता है ठीक है हर डॉक्यूमेंट बनेगा उसका एक फॉर्मेट होगा वह एज़िट डेटा वहां पर सेंड होगा तो यह को मेंटेशन कर सके और उसका मेनेजमेंट भी हम लोग कर सके तुरू एडियाई को हम लोग पूरा का पूरा डिटेल में आगे पढ़ेंगे हमारे सिलेबस में टॉपिक भी है एडियाई ठीक इलेक्ट्रोनिक डेटा इंटर्चेंज को बोलते हैं लोग और अटोमेट एक में डेटा कन के होता है की जैसे मानके में ऊप्रोन दीन भर में जितने भी ट्राजेक्शन हुए रहते हैं और किसी की अकउंट में अप्लोर्ट होता है वह नियुक्त अि झार सारा डेटा जो है वह सिंक्रोनाइज कर लेता है कि यह कोमर्स टैकनीक औप सेलिंग और बाइंग प्रोड़क्स वां प्रोड़क्स और इंटरनेट और प्रोड़वाइडिन सर्वीसेज़ बीजनेस और कश्टमर्स प्रदेद का है क्या है कि आप टेकनीग है जिससे हम लोग किसी भी प्रोड़क्त को इंटरनेट पे हम लोग सेल कर सकते हैं या फिर हम लोग खरीज सकते हैं ठीक है वो चाहे बिजनेस हो या फिर कोई भी कंजीमर हो कि अब यहां यहां पर दिया हुआ है simply put e-commerce is a process by which business and consumers sell and buy goods and services through an electronic medium तो यहां पर कोई भी बिजनेस या कोई भी कंजीमर अपने प्रोड़क्त को सेल कर सकता है या फिर बेच सकता है थ्रूँ इलेक्ट्रोनिक मीडिया इलेक्ट्रोनिक का मतलब हमेशा कंप्यूटर के टर्म से महता है इंटरनेट टिक है इलेक्ट्रोनिक मतलब ऐसा नहीं होगा कि हम लोग बिजली से चला रहे हैं तो मतलब इलेक्ट्रोनिक की बात कर रहा है कि इंटरनेट को हम लोग इलेक्ट्रोनिक मीडियम बोलते हैं थे कनके इती कने लिए भी के इंटंसेशनी वेडोनिक इंटेर्ट इंटन reflex इंटैनी इंट रांटरों सेडियर स्ड्रीवेश इन् लेडे ठेन टोन बेन वेड़ेश दोर्म इस पर्पसक वेडिमे acre 1 especially सेटेटरा फ्रूद एस्टीवी सर्वर वर डबलु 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 कैट्स एंड एलेक्ट्रोनिक पेइमेंट सर्विसेज तिक है अब देखो इकोंड जनरली यहां पे इंट्रोडूस किया गया था जिसमें हम लोग क्या करते थे बिजनेस डॉक्यमेंट को इंटरचेंज करना मतलब हम लोग कोई पर्चेस और को एक जगे से दूसरे जगे हम लोग भेज रहे हैं इन वाइसे हम लोग भेजते हैं जो की सारा चीज इलेक्रोनिकली सेंट हो रहा था ठीक है बाद में उसको क्य चारा नाम दे दिया वेब फॉर्म सकानाम दे दिया ठीक है और भी बहुत सारे एक्टि इस उसमें जुढने लगी को लोग I 다음 है करने लगए City तो इसका जनरली परपस क्या थो इसका ईसके जमेंगे कर खोड़ंगें को दॉ click कि जरविसेंगें अब यहां पर स्धिटःट्रेंटर जो की भी पेज को एक जगे से दूसरी पर रीडिकर करता है धिक करता है सब्सक्राइब or the world wide कृवर तो है और इलेक्टोनिक पेमेंट सर्फिसज़। में पर सूसे सब्रक्रेव ऑता था तस और इन वॉइसे में सारा चीज एलेक्चोनिकली की एंद करना님이 स्थार्ट था तो उस समय ही प्रोसेस इसका हूए करता था पिर 1979 तो अमेरिका नैशनल स्टैंडर्ड इंस्टूट डेवलप एससी एक्स ट्वैल ऐसे युनिवर्सल स्टैंडर्ड पर बिजनेश टूशेर डॉक्ट्रॉमेंट्स वाइए एक प्रकार का यहां पर प्रोसेस बनाया गया एससी एक्सट्वैल क्या करता था कि एक ऐसा फॉर्मेट डिजाइन किया गया कि जितने बिजनेश डॉक्यमेंट्स होते थे एक्सट्रॉनिक अलिए अगर सेंड होगे तो उसी टेक्नोलोजी को यूज करके वहां पर सेंड करेंगे इस पॉसिबल तो थिंक ऑफ दे हिस्ट्री आपी कोमर्स विदाउट ईबे एन यह सबसे पुराने हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स में जो सबसे पहले यहां पर इंट्रॉड्यूस किये थे इलेक्रॉनिक ट्रांजेक्शन को कुछ खरीदी विक्री कर रहे हैं तो उसमें हम लोग इलेक्ट्रॉनिकली पेमेंट कैसे टांस्वर करेंगे और इसके पारे हैं यह दोई कंपेनी जो है वह लेजेंट है आज के डेट में भी इवे और ऐमेज़न ठीक है यह वी आजकल अपना अपना इल्टोनिक कॉमर्स बहुत कम कर दिया है कि ग्यांव व्लडवार्ट इसका चलता है इंडिया में बहुत कम चलते हैं एमेज़न इ सब्सक्राइब करना है और जो बिजनेस यहां पर कर रहे हैं जो बड़े-बड़े वो भी सारा आपना बिजनेस जो है कंप्यूटर के माध्यम चे पर रहे हैं विट इट यूस मैग्सिमम वर्क इस सब्सक्राइब करना है दूसरे जगे तो हम लोग कर सकते हैं बहुत ज्यादा थाइम हो जाता है थोड़े से टाइम में सेंट हो जाता है इस इन्फॉर्मेशन से केन वी इन डेलिव प्रमस फोर्माटो टक्स ऐल्यों इमेज सब्सक्राइब उन प्ले देर रिस्प्रम्टिव फिल्ड कि तो यहां पे जो बिजनस मैंज ए वह अपना जो है पैला रहे हैं एकॉंपर्स के दुनिया में भी कॉमर्स टेकनोलोजी में भी जिसे अपनी बिजनस को बहुत ज्यादा बढ़ावा दे रहे हैं पैर पैला रहे हैं इकॉमर्स के दुनिया में भी इकॉमर्स टेक्नोलोजी में भी जिसे अपनी बिजिनेस को बहुत ज्यादा बढ़ावा दे रहे हैं कि तो यह थी हिस्ट्री इकॉमर्स के बारे में कि उन्यादा जी बारे में इकॉमर्स के बारे में को बारे में हुझ हैं